ये आकाशवाणी है। अब आप हरि संधू से समाचार सुनिए। प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने कहा है कि प्रत्यक्ष विदेशी निवेश एफडीआई तथा दूसरे सुधार उपायों से आम आदमी को फायदा होगा और रोजगार के अधिक अवसर पैदा होंगे। उन्होंने कहा कि कांग्रेस और सरकार का मानना है कि खुदरा कारोबार में एफडीआई किसानों के हित में है। दिल्ली के रामलीला मैदान में आज कांग्रेस की एक रैली को संबोधित करते हुए डॉक्टर मनमोहन सिंह ने कहा कि किसानों को उनकी पैदावार के लिए उचित मूल्य मिलेगा और रोजगार के नए अवसर उत्पन्न होंगे। एफडीआई से लोगों के रोजगार छीनने के विपक्ष के दावे को गलत बताते हुए प्रधानमंत्री ने कहा कि एफडीआई के लिए सरकार द्वारा किए गए प्रावधानों में छोटे और बड़े सभी व्यापारियों के लिए संभावनाएं हैं। डॉक्टर मनमोहन सिंह ने कहा कि कांग्रेस पार्टी और सरकार एक समृद्ध भारत के प्रति वचनबद्ध हैं, लेकिन लोगों को इस लक्ष्य की प्राप्ति के लिए एक लंबा रास्ता तय करना होगा। यूपीए सरकार द्वारा की गई नीतिगत पहलों के बारे में विपक्ष पर भ्रामक जानकारियां फैलाने का आरोप लगाते हुए उन्होंने कहा कि देश की आर्थिक स्थिति को ध्यान में रखते हुए कड़े निर्णय लिए गए हैं। रैली को संबोधित करते हुए कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी ने कहा कि कांग्रेस ही एकमात्र धर्मनिरपेक्ष पार्टी है, कोई दूसरी पार्टी इस बात का दावा नहीं कर सकती। उन्होंने कहा कि उनकी पार्टी आर्थिक और राजनीतिक चुनौतियों का सफलतापूर्वक सामना करेगी। श्रीमती गांधी ने विपक्ष पर निर्वाचित सरकार को अस्थिर करने और कल्याणकारी कानूनों में अड़ंगा लगाने का आरोप लगाया। इससे पहले कांग्रेस महासचिव राहुल गांधी ने रैली में विपक्ष पर लोकपाल विधेयक को पारित करने की कार्रवाई में रुकावट डालने का आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि विपक्ष बिना सोचे समझे सरकार के कार्यक्रमों का विरोध कर रहा है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बिहार को विशेष राज्य का दर्जा देने की मांग की है। पटना के गांधी मैदान में आज एक रैली को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि विशेष राज्य का दर्जा मिलने से बिहार में तेज गति से विकास होगा। रैली को जनता दल यूनाइटेड के अध्यक्ष शरद यादव सहित अनेक प्रमुख नेताओं ने संबोधित किया। हिमाचल प्रदेश विधानसभा चुनाव के लिए मतदान शांतिपूर्वक संपन्न हो गया, लेकिन जो लोग कतार लगाकर खड़े हैं उनको मतदान की अनुमति दी जाएगी। राज्य निर्वाचन आयोग के अनुसार शाम पांच बजे तक लगभग अड़सठ प्रतिशत से अधिक मतदान हुआ है। आंध्र प्रदेश के तेलंगाना और तटवर्ती इलाकों पर नीलम तूफान के कारण हवा का कम दबाव बना हुआ है, जिससे राज्य के अधिकतर इलाकों में जनजीवन प्रभावित है। इसकी वजह से तटीय आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, ओडिशा, पश्चिम बंगाल में गंगा के इलाके और अंडमान तथा निकोबार द्वीप समूह में बारिश या गरज के साथ छींटे पड़ सकते हैं। तटीय आंध्र प्रदेश और ओडिशा के एक या दो स्थानों पर अगले 24 घंटों में भारी बारिश की संभावना है। आंध्र प्रदेश के पश्चिम गोदावरी जिले के नरसापुर में इस मौसम की सबसे अधिक 31 सेंटीमीटर वर्षा रिकॉर्ड की गई।
प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह की पत्नी श्रीमती गुरशरण कौर आज नई दिल्ली में कैंसर पीड़ितों से सौहार्द दिखाते हुए सैकड़ों लोगों के साथ आज एक रैली में शामिल हुई। श्रीमती गुरशरण कौर ने इंडियन कैंसर सोसाइटी की ओर से आयोजित वार्षिक जागरूकता रैली को झंडी दिखाकर रवाना किया। हमारे संवाददाता ने बताया है कि इस रैली में आम जन, कैंसर पीड़ित स्कूल और कॉलेज के छात्र तथा सैन्य कर्मी शामिल हुए। आंध्र प्रदेश के पूर्वी गोदावरी जिले में आधार पर आधारित सार्वजनिक वितरण प्रणाली की प्रायोगिक परियोजना के अच्छे परिणाम निकल रहे हैं। इससे असली लाभार्थियों को उचित ढंग से वस्तुएं मिल रही हैं। जिला अधिकारियों ने यह भी देखा है कि परियोजना के तहत एक महीने में इससे शहरी इलाकों में राशन में 30 प्रतिशत और ग्रामीण इलाकों में लगभग 20 प्रतिशत की बचत हुई। इसके साथ ही ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ।